हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल banking career पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, इस video में हम लोग बात करेंगे 2021 में इंश्योरेंस एग्जाम का जो नोटिफिकेशन आने वाला है उसके बारे में और इसका प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट किया जाए। क्योंकि दोस्तों इंश्योरेंस का जो एग्जाम होता है उसमें इंश्योरेंस का जो टॉपिक होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, उसका काफ़ी वेटेज होता है। तो आपको इंश्योरेंस एग्जाम क्वालिफाई करना है तो आपको इंश्योरेंस का जो टॉपिक है उस पर आपका पकड़ जो है काफ़ी अच्छा होना चाहिए। तो इसके बारे में आप सभी को डिटेल में बताने वाला हूँ और नोटिफिकेशन के बारे में भी हम लोग इस video में बात करेंगे। तो आप लोग इस video को लाइक कर दीजिएगा और आप अपने चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा। दोस्तों आप सभी को मैं रियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, आप सभी को स्टडी के लिए मोटिवेट करता हूँ, स्टडी के लिए गाइड करता हूँ। तो आप नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िएगा। और दोस्तों आप बैंकिंग एग्जाम हो, इंश्योरेंस एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सब लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, आपको free of cost memory based paper का लिंक दिया हूँ, उसको जा करके आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। और बेस्ट क्वालिटी के टेस्ट सीरीज का भी लिंक दिया हूँ, उसको भी जा करके नॉमिनल प्राइस है उसको आप बाई कर सकते हैं। और आपको Current Affairs के लिए भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, तो उसको भी जा करके आप अपकमिंग एग्जाम है उसके लिए आप बाई कर सकते हैं और वहाँ से स्टडी कीजिए। आप सभी को डेफिनेटली एग्जाम में अच्छे स्कोर होंगे। और अभी आपका जो टाइम है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप 2021 के एग्जाम के लिए आप फोकस कर रहे हो तो आपको अभी से इंश्योरेंस का टॉपिक आपको जो है प्रिपरेशन स्टार्ट करना होगा। सबसे पहले नोटिफिकेशन के बारे में मैं आप सबको बता दे रहा हूँ, उसके बाद आपको स्टडी कैसे स्टार्ट करना है इंश्योरेंस टॉपिक का उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों इंश्योरेंस सेक्टर में नोटिफिकेशन की बात करें तो LIC में नोटिफिकेशन आएगा, NIACL में नोटिफिकेशन आ सकता है, NICL में, UICL में, OICL में, यानी जो मेजर इंश्योरेंस कंपनी है LIC में तो डेफिनेटली आप सभी को 2021 में नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। सबसे पहले LIC AAO journalist का नोटिफिकेशन आएगा, उसके बाद LIC ADO का आएगा और वो पैनल लिस्ट है क्लियर होने के बाद 2021 में असिस्टेंट का भी नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिलेगा। LIC के जो ऑफिशियल है उनसे बातचीत होता है तो वो लोग जो है बताते हैं। और LIC ग्रोइंग इंश्योरेंस कंपनी है, आप सभी को पता है, यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा खासा रिटायरमेंट हुआ है, तो नोटिफिकेशन जो है 2021 में आप सभी को शुरू में ही देखने को मिलेगा। तो अभी से आपको जो है प्रिपरेशन करना पड़ेगा। उसके अलावा जो NICL है, NIACL है, उसके बाद UICL है, OICL है, इन सभी इंश्योरेंस कंपनी का नोटिफिकेशन जो है 2017-18 के बाद से आया नहीं है। तो 2021 में इसमें जो है काफ़ी अच्छा चांसेस है कि नोटिफिकेशन आएगा। तो अभी से आपको जो है इंश्योरेंस का टॉपिक है उसका स्टडी आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बाकी का जो टॉपिक है जैसे रीजनिंग हो गया, क्वांट हो गया, इंग्लिश हो गया, ये तो आपका इंग्लिश तो क्वालिफाइंग नेचर होता है LIC में, तो ये तो आपका कवर हो जाएगा बैंकिंग एग्जाम के साथ साथ। लेकिन इंश्योरेंस का जो टॉपिक होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो नोटिफिकेशन आएगा, इसके लिए आपको जो है चिंता नहीं करना है। 2021 में शुरू में ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। अभी इंश्योरेंस टॉपिक का आपको कैसे प्रिपरेशन करना है इसके बारे में थोड़ा सा आप समझिए। अभी आप लोग क्या कीजिए, गूगल में जाकर के और इंश्योरेंस टॉपिक आप जो है सर्च कीजिए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ऐसे में आप सभी के लिए मैं क्विज फॉर्मेट में जितने सारे इंपॉर्टेंट जो इंश्योरेंस का टॉपिक है लेकर के आने वाला हूँ। मैं वेबसाइट बहुत जल्दी आप सभी के लिए नए ईयर में जो है लॉन्च करने वाला हूँ और उसमें जो है क्विज फॉर्मेट में जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जाता है उसको मैं आप सभी को जो है वहाँ पर क्विज फॉर्मेट में जो है देने वाला हूँ। तो उस पर वर्क चल रहा है, मेरा टीम वर्क कर रहा है, बहुत जल्दी आप सभी के सामने आने वाला है। लेकिन अभी से आप लोग जो है स्टडी स्टार्ट कर दीजिए। बेसिक जो पॉइंट है इंश्योरेंस का उसको जो है आप पढ़िए, LIC के बारे में, NICL के बारे में, UICL के बारे में, इसका जो डिटेल है उसको आप अभी से पढ़िए। इंश्योरेंस का जो टर्मिनोलॉजी है उसको अभी से पढ़िए, उसका नोट बना कर रखिए, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आएगा उस समय आप इंश्योरेंस के टॉपिक को आप जब पढ़ने जाओगे तो बाकी का जो आपका प्रिपरेशन है उसमें जो है थोड़ा सा जो है उसमें कमी पड़ जाएगा। तो अभी से आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको आप जो है स्टडी करके रखिए और उसको जो है नोट बना कर रखिए। जब नोटिफिकेशन आएगा तो आप सभी को जो है उसमें काफ़ी मदद मिलेगा और आप आसानी से एग्जाम को जो है क्वालिफाई करोगे। तो अभी दोस्तों आप लोग जो अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए। आप लोग इस video को लाइक कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछिए, मैं आप सभी को वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। नोटिफिकेशन डेफिनेटली आएगा। Thank you for watching banking career. God bless you all.